नमस्कार, उम्मीद करता हूँ आप सभी ने SSC mts का फॉर्म फिल कर लिया होगा और एग्ज़ाम की प्रिपरेशन जो है अच्छे से आपकी हो रही होगी। जिन्होंने अभी तक फॉर्म नहीं फिल किया है तो लास्ट डेट जो है वो 24 फरवरी है, तो आप लास्ट डेट का वेट न करते हुए आप जल्द से जल्द अपना फॉर्म फिल करके सबमिट कर दें। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे फॉर्म करेक्शन, ठीक है, और उसके चार्जेस के बारे में, और आप कितनी बार फॉर्म को करेक्ट कर सकते हो इसके बारे में भी हम बात करेंगे। तो अगर आप चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स में शेयर करें। जैसा कि आप सभी को पता होगा कि फॉर्म करेक्शन के लिए जो डेट दिया गया था पहले नोटिफिकेशन में वो था आपका 23 फरवरी और 24 फरवरी, लेकिन फॉर्म फिल करने का जो डेट है वो एक्सटेंड कर दिया गया है। अब आप 24 फरवरी तक अपना फॉर्म फिल कर सकते हैं। तो फॉर्म करेक्शन विंडो जो है वो आपको ओपन होगा 2 मार्च से 3 मार्च तक, ठीक है, जो कि 23 घंटे के लिए ओपन रहेगा विंडो। इसी बीच आप अपने फॉर्म को करेक्ट कर सकते हैं, मॉडिफाई कर सकते हैं। बाकी नोटिस तो सेम ही रहेगी, बस डेट आपका 2 मार्च से 3 मार्च रहेगा, ठीक है। यहाँ पे भी मैंने मेंशन किया हुआ है, 2 दिन का आपको टाइम मिलेगा मॉडिफाई के लिए। अब सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट यहाँ पे ये है कि आप 2 टाइम्स, ठीक है, आप 2 टाइम्स जो है अपने फॉर्म को करेक्ट कर पाओगे, ठीक है। यानी कि पहले बार में हो गया तो ठीक है, नहीं हुआ फिर कोई गलती हो गई तो आप दूसरी बार भी फॉर्म को करेक्ट कर सकते हो, लेकिन तीसरी बार आपको मौका नहीं दिया जाएगा। पहले और दूसरे चांस में ही आपको अपना जो है फॉर्म करेक्ट कर लेना है, ठीक है। और जिन कैंडिडेट का जो फॉर्म है पहले अच्छे से फिल हो गया है, यानी कि पेमेंट भी उन्होंने कर दिया है, ठीक है, उन्हीं का जो फॉर्म है वो करेक्शन के लिए ओपन होगा, बाकी किसी का फॉर्म करेक्शन नहीं होगा। कहने का मतलब यह है कि जिन कैंडिडेट ने फॉर्म फिल पूरी तरीके से कंप्लीट कर दिया था, यानी कि पेमेंट भी कर दिया था, उन्हीं के लिए ये विंडो ओपन होगा और उन्हीं का जो है एप्लीकेशन जो है वो करेक्ट होगा, ठीक है। अब हम बात करेंगे करेक्शन चार्ज के बारे में कि आपको कितना पैसा पेमेंट करना होगा फॉर्म करेक्शन के लिए, ठीक है। तो एक चीज़ मैं बता दूं कि फॉर्म फिल करते टाइम में एस सी, एस टी और पी डब्ल्यू बी डी यानी कि पर्सन विथ डिसेबिलिटी, इन लोगों को कोई भी चार्ज नहीं देना था फॉर्म फिल करते टाइम में।
लेकिन फॉर्म करेक्शन के टाइम में आप चाहे किसी भी कैटेगरी से बिलोंग करते हो, पहले बार जब आप फॉर्म करेक्ट करोगे पहली बार तो आपको दो सौ रुपया चार्ज लगेगा आपका, और वहीं जब आप दूसरी बार फॉर्म करेक्शन करने जाओगे तो आपको पाँच सौ रुपया देना होगा। ठीक है, यहाँ पे देखिए all candidates irrespective of their gender category, applicable to all candidates irrespective of all their gender category, यानी कि आप किसी कोई भी जेंडर हो, किसी भी कैटेगरी से बिलोंग करते हो, आपको पहली बार में दो सौ रुपये, अगर पहली बार में फॉर्म करेक्ट नहीं कर पाए और दूसरी बार फिर फॉर्म करेक्ट करने जाओगे तो आपको पाँच सौ रुपया पे करना होगा। ठीक है, तो उम्मीद है कि आपको कंप्लीट जानकारी मैं दे पाया हूँ। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स में ज़रूर शेयर करें। धन्यवाद।